श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हम सबको पता है कि आज है 1 मई यानी कि बुधवार की अष्टमी का बहुत ही प्यारा सा दिन। और अगर आपको अपने घर में, फैमिली में सुख शांति समृद्धि चाहिए तो ये वीडियो आपके लिए है, जो कि पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे से आपको समझाऊंगा, ठीक है ना। कुछ भी नहीं करना है, आज रात में आपको अपने घर पे एक चौमुखी दीपक जलाना होगा काला तिल डाल के, जिससे आपके घर की जो भी प्रॉब्लम होगी, जो भी समस्याएं होंगी, वो भगवान गणेश दूर जरूर करेंगे, क्योंकि जो बुधवार की अष्टमी का दिन होता है वो भगवान गणेश का दिन माना जाता है, ठीक है ना। अब वो दीपक कहाँ पे जलाना है, कौन सा, सब कुछ बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा देखेंगे, है ना। स्क्रीन पे आप सभी लोगों को एक चौमुखी दिया दिख रहा होगा, यह दीपक है आटे का। आपको भी अपने घर में आटे का इस तरीके से कुछ चौमुखी दिया लगाना, ठीक है ना। इस चौमुखी दीपक में आपको डालना होगा तिल का तेल। कौन सा तेल डालोगे? तिल का तेल, सभी के घरों में होगा। तिल का तेल डालेंगे और उसमें इस तरीके से बत्ती लगाएंगे। जो बत्ती लगाओगे सिर्फ दो बत्तियां लगानी है, बड़ी बड़ी लगाना, जिससे इसके चार मुख ऐसे बन जाएं। बन गए। आपको अभी जलाना नहीं है इसको, आप इसको उठाएंगे और इसको आपको अपने घर पे ही लगाना है, कहीं भी जाना नहीं है। आज शाम के टाइम पे प्रदोष काल में जो भी भगवान गणेश का फोटो, मूर्ति, प्रतिमा आपके घर में बना है, लगा हुआ है, रखा है, उनके सामने जाएंगे। सबसे पहला काम करेंगे, आपके पास में कुछ अनाज के दाने घर में होंगे, चाहे गेहूं हो, धान हो, बाजरा हो, मक्का हो, कुछ भी हो, उसको सबसे पहले ज़मीन पे रख देना, ठीक है ना। भगवान गणेश के पास में ज़मीन पर रख देना। जो आटे का दिया आपके पास में है, उसी अनाज के दाने के ऊपर आटे के चौमुखी दीपक, अभी जलाना नहीं, आटे के चौमुखी दीपक के मतलब <laughs> अनाज के दाने के ऊपर आटे का चौमुखी दिया रखेंगे। रखने के बाद में आपको फिर इन चार की चारों बत्तियों को जलाना होगा, ठीक है ना। जब जलाओगे तो किसका स्मरण करोगे? भगवान गणेश का एक बहुत ही प्यारा सा नाम है कष्टों को दूर करने का, मयूर ध्वज। कौन सा नाम? मयूर ध्वज का नाम लेकर के आपको इन चार की चारों बत्तियों को जलाएंगे। जलाने के बाद में जैसा कि मैंने लिखा था काला तिल, तो आपको थोड़ा सा लेना होगा काला तिल। जो भी आपके घर में या फिर आपके घर के किसी भी इंसान को, किसी भी सदस्य को जो भी समस्या है, उस समस्या का स्मरण करते हुए काला तिल इसी जलते हुए दीपक के अंदर डाल देना। यकीन मानिए, अगर बुधवार की अष्टमी पे जो भी व्यक्ति शाम के टाइम पे प्रदोष काल में भगवान गणेश के सामने इस उपाय को कर लेता है, उसके घर में कभी कोई संकट नहीं आ सकता, कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आ सकती, हमेशा उसका पूरा परिवार खुश रहता है, ठीक है ना। तो अपने परिवार के लिए, खुद के लिए आप सभी लोगों को आज इस उपाय को ज़रूर करना, ठीक है ना। तो पहले उपाय की तो हमने बात कर ली है, आगे बढ़ते हैं बुधवार की अष्टमी पे करने वाले हम लोग अपने दूसरे उपाय की तरफ, जो कि आपको करना होगा दूर्वा के साथ। कहोगे भैया इस उपाय के सबसे पहले बेनिफिट को आप समझा दें। अगर आपके घर में किसी भी कारण से निगेटिव एनर्जी प्रवेश कर चुकी है, जब हमारे घर में नकारात्मक ऊर्जाएं आ जाती हैं तो हमारे घर में लड़ाई स्टार्ट हो जाती है, हमारे घर में बीमारियां प्रवेश करना शुरू हो जाती है, हमारे घर में हमको कुछ अच्छा नहीं लगता, ना तो खाने पीने का मन करेगा, ना रहने का मन करेगा, ऐसी कंडीशन अगर आपके घर में है तो इस उपाय को करेंगे बुधवार की अष्टमी पे, ठीक है ना। क्या करना है, आपको लेना होगा तीन दूर्वा गिन करके, जो हरी वाली दूर्वा आती है वही हरी दूर्वा के साथ में आपको लेना होगा अनाज का कुछ दाना। यहाँ पे तो धनिया दिख रहा है, धनिया नहीं लेना है, अनाज के कुछ दाने आपको लेने होंगे, ठीक है ना। लेने के बाद में एक तांबे का लोटा लेंगे और उस तांबे के लोटे में आप जल भरेंगे। जल को भरने के बाद में इस जल के अंदर कुछ भी नहीं डालेंगे और पहुंच जाएंगे भोले शंकर के शिवलिंग के पास में, चाहे अपने घर पे करें या मंदिर में, सुबह दोपहर शाम रात कभी भी करें। सबसे पहला काम करना है, जो आपके पास में अनाज के दाने होंगे ना, उन अनाज के दाने को भगवान गणेश के स्थान पे, शिवलिंग पे राइट साइड किसका होता है, भगवान गणेश का, तो राइट साइड में आपको अनाज के दानों को समर्पित करना। जिस भी कारण से आपके घर में प्रॉब्लम चल रही है उस कारण का स्मरण करते हुए जो तीन दूर्वा आपके पास में है हरी वाली, उन तीन दूर्वा को भोले शंकर के शिवलिंग के ऊपर समर्पित कर देंगे, ठीक है ना। समर्पित किया। समर्पित करने के बाद में जो मैंने आपको एक तांबे के लोटे में जल दिखाया, वो आप इसी दूर्वा के ऊपर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जप करते हुए या फिर कुंदकेश्वर महादेव के नाम से समर्पित करेंगे। इसी दूर्वा से होता हुआ जल आपको नीचे जलाधारी से गिरेगा। इस जल को यहाँ से आपको थोड़ा सा रोक लेना। रोकने के बाद में आप इस जल को लेके आप अपने घर पे जाना। जितने भी कमरे होंगे, जितने भी रूम्स होंगे और आपके घर में जितने भी सदस्य रहते होंगे, उन सभी लोगों के ऊपर इस दूर्वा के जल का छिड़काव कर देना। जीवन में कभी आपके घर में निगेटिव एनर्जी प्रवेश नहीं करेगी। जिस भी कारण से आपके घर में लड़ाई होते हैं, झगड़े होते हैं, हमेशा पूरा परिवार दुखी रहता है, उदास रहता है, वो दुखी और उदास रहने वाली जो समस्याएं होंगी वो सारी खत्म होंगी। ध्यान रखिएगा, जो दूर्वा आपने समर्पित किया है, इस दूर्वा को नहीं उठाना है, सिर्फ चढ़े हुए जल को ही लेके आपको अपने घर पे जाना होगा, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे दो उपाय की हमने बात कर ली है, तो तीसरे उपाय की बात करते हैं और इसके क्या फ़ायदे हैं, कैसे करना है वो मैं आपको तब बताऊंगा जब सभी लोग करेंगे वीडियो को लाइक। और जितने भी मेरे भाई बहन आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं मेरी, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है ना। चलो समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि भैया इस उपाय के बेनिफिट क्या होंगे। तो इस उपाय का सिर्फ एक फ़ायदा है और वो है बीमारी, है ना। बहुत परेशान हो गए, सारे पैसे डॉक्टर के पास जा रहे हैं, सारे पैसे दवा में, रिपोर्ट में, इलाज में जा रहे हैं, तो आप इस उपाय को करेंगे। उसके लिए आपको लेना होगा खड़ा धनिया। मार्केट में बहुत ही आसानी से ईजिली आपको खड़ा धनिया मिलेगा, तो खड़ा धनिया लेंगे, गिनती नहीं करनी है, एक चुटकी के आसपास खड़ा धनिया लेना। और आपको एक लाल फूल लेनी है। ज़रूरी नहीं जो लाल फूल स्क्रीन पे मैं दिखा रहा हूँ वही लाल फूल लो, आप गुलाब का भी ले सकते हो या फिर कोई भी लाल फूल ले सकते हो, ठीक है। लाल फूल के बाद में महादेव की जो सबसे प्रिय चीज़ है वो है एक बेलपत्र भी आपको लेनी होगी, ठीक है ना। इन तीनों चीज़ों को लेंगे, साथ ही साथ एक लाल कपड़ा लेंगे। जो मैंने आपको खड़ा धनिया दिखाया उस खड़े धनिया को यहाँ पे रखेंगे, जो मैंने आपको एक बेलपत्र दिखाया उस एक बेलपत्र को यहाँ पे रखेंगे, और जो मैंने आपको एक बेलपत्र के साथ में एक चीज़ जो मैंने आपको और दिखाई है वो भी आपको इसमें रखनी होगी, ठीक है ना। रखने के बाद में अच्छे तरीके से इसकी छोटी सी पोटली बनाना, ऐसे खुला मत रखना, इसकी पोटली बनाना। पोटली बनाने के बाद में आपको उस पोटली को अपने घर पे आज शाम के टाइम पे प्रदोष काल में भगवान गणेश के पास में रखना है। उस इंसान का नाम और गोत्र बोल के, किसका, जो इंसान बीमार है उसका नाम और गोत्र बोल के भगवान गणेश के पास में रख देना। आज बुधवार की अष्टमी पे पूरा दिन पूरी रात रखा रहने दो। आपको फिर उस लाल पोटली को वहां से उठाना है। जो इंसान घर में बीमार पड़ा हुआ है उस इंसान को उस लाल पोटली को लेके जाना है, देना है, टच कराना है उसके हाथों से, और फिर लेके जाना है अगले दिन किसी भी पेड़ के नीचे लेके जाएंगे। जो भी पेड़ आपके घर के आसपास में नज़दीक में हो, हरा भरा पेड़ हो, उसके नीचे उस पोटली को रख करके चले आएंगे। उस इंसान की जो बीमारी होगी वो उस पोटली में कैद हो जाएगी और आपके घर के बाहर वो पोटली हमेशा के लिए चली जाएगी, ठीक है ना। करके ज़रूर देखिएगा, जो भी बीमारियां होंगी आपके घर में ना, हमेशा परेशान रहते हो बीमारी को लेके, वो सारी प्रॉब्लम सॉल्व ज़रूर हो जाएगी, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। अब इस वीडियो के हम लोग अपने चौथे उपाय और सबसे आखिरी उपाय, बहुत आसान से उपाय की जो कि आपको करना होगा दूर्वा के साथ। कहोगे भैया इस दूर्वा से उपाय करने के सबसे पहले फायदे समझा दो, तो यह उपाय होगा आपकी फैमिली में, आपके परिवार में एकता को बना के रखने की। आपका परिवार कभी टूटे नहीं, कभी घर में लड़ाई झगड़े ना हो, हमेशा आपकी फैमिली, आपका परिवार सही रहे, या फिर इच्छा पूर्ति के लिए भी कर सकते हो, ठीक है ना। उसके लिए आपको लेना होगा जो हरी वाली दूर्वा आती है, 5 हरी दूर्वा लेंगे, इससे ज़्यादा नहीं लेना, सिर्फ 5 हरी दूर्वा लेंगे। एक तांबे का लोटा लेना, उसमें जल भरेंगे, इस जल के अंदर थोड़ा सा गंगा जल डाल देना। क्या डालेंगे, या फिर जो भी पवित्र नदी का जल आपके घर में हो उसको डाल देंगे। डालने के बाद में जो आपके पास में 5 हरी दूर्वा रखी हुई है वो हरी दूर्वा भी इसी कलश के अंदर डाल देना। डालने के बाद में आपको लेके जाना है अपने घर पे। आपके घर में महादेव के शिवलिंग के पास जाने से पहले ये जो लोटे में आपने दूर्वा और गंगा जल डाल रखा है, आपको अपने घर पे जितने भी लोग रहते हो ना, सभी के हाथों से एक बार इस कलश को टच करा देना, एक बार छुआ देना ऐसे, बस ऐसे, चाहे वो सो रहे हो जग रहे हो, जबरदस्ती कर दो, किसी भी तरीके से बस उनको टच करा दो। फिर आप इस कलश को लेके जाएंगे भोले शंकर के शिवलिंग के पास में और उसके बाद में अपने परिवार का गोत्र बोल करके, क्या बोलोगे, परिवार का गोत्र। कहोगे भैया गोत्र नहीं पता, तो आपके घर में जो बड़े बुजुर्ग हों, आपके भाभी रहती हों, आपके भैया हों, आपके दादा दादी हों, जो पूर्वज हों, उनसे पूछोगे गोत्र आपको बताएंगे। गोत्र का स्मरण करके दूर्वा वाला जल समर्पित कर देना। आपकी फैमिली में, आपके घर में कभी लड़ाई झगड़े नहीं हो सकते, आपका पूरा परिवार हमेशा एक साथ मिलजुल करके रहेगा, ठीक है ना। तो बुधवार की अष्टमी के जितने भी प्यारे उपाय थे मैंने आप सबको समझा दिए हैं।
वीडियो पसंद आती हो तो लाइक ज़रूर किया करिए। अगर आप लोग में से किसी को भी कुछ भी पूछना है तो नीचे कमेंट सेक्शन में पूछें। और जितने भी लोग मेरी आवाज़ आज पहली बार सुन रहे हैं, अचानक से चैनल पे आ गए हैं थंबनेल को देख करके, तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और अगर आपको मुझसे फ़ोन पे बातें करनी है, मैसेज पे बातें करनी है, तो आप हमें इंस्टाग्राम या फेसबुक पे फॉलो करें। उसके लिए आपको सर्च करना होगा the natural planet 108। Shri शिवाय नमस्तुभ्यम।